हेलो फ्रेंड्स, Renu Ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हेल्दी रेसिपी, जिसे पालक और आटा के साथ में बनाएंगे। इस एक रेसिपी में फ्रेंड्स आपको प्रोटीन, विटामिन, आयरन सभी कुछ मिलने वाला है। तो वीडियो पूरा देखिएगा, रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 250 ग्राम पालक ले लेंगे और इसे अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद हमें इसे ब्लांच करना है और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा मोटे-मोटे डंठल वाला पालक का इस्तेमाल नहीं करना है। चलिए अब इसे ब्लांच कर लेते हैं। तो ब्लांच करने के लिए पहले एक कढ़ाई में पानी गर्म कर लेंगे, उसके बाद इसमें सारे पालक के पत्तों को डाल देंगे। वैसे तो आप बिना ब्लांच किए भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट हल्का सा ब्लांच कर देने से पालक में कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो इसे बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस एक उबाल आ जाए उतना ही देर तक हमें इसे ब्लांच करना है। तो आप देख पा रहे होंगे इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद हमें इसमें तुरंत से ठंडा पानी डालना ताकि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है रुक जाए। अगर बहुत ज़्यादा देर तक आप इसे ऐसे ही रहने दोगे तो पालक का जो कलर है अच्छा नहीं आता, बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है। इसके बाद क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें पालक का पत्ते को डाल देंगे। ध्यान रहे यहाँ जितना भी एक्स्ट्रा पानी हो उसे निकाल करके डालना है। पाँच से छः कली लहसुन ले लेंगे, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इसके साथ में अदरक और हरी मिर्च डाल सकते हो। अगर आपके पास एक्स्ट्रा में हरा धनिया का पत्ता हो तो, हो तो ज़रूर डाल करके पीसे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अभी मेरे पास नहीं है तो मैं इसे ऐसे ही पीस ली हुई हूँ। और इसका आप कलर देख पा रहे होंगे कितना अच्छा आया है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। चलिए अब इसे साइड में रखेंगे। उसके बाद एक यहाँ बड़ा सा बर्तन ले लेंगे, इसमें डालेंगे दो कप गेहूं का आटा, जिसे रोटी वगैरह बनाते हैं ये वही आटा है। इसके बाद इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट का अकॉर्डिंग डालें। इसके बाद इसमें डाल देंगे पालक का पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा था। पूरा डाल देना है, बचा करके नहीं रखना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अगर लगे ज़रूरत कि हमें इसमें पानी डालना है तो डालेंगे, नहीं तो इसे सिर्फ पालक के साथ में ही आटा तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ मिक्सी जार धो करके, ताकि जितना भी इसमें पालक है सारा इसमें चला जाए और इसका सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। अगर आपको पानी का ज़रूरत लग रहा है तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने आटा तैयार कर लिया। अब इसमें डालेंगे दो छोटा चम्मच रिफाइंड या फिर घी। इस तरह से ऊपर से रिफाइंड डाल करके आटा लगाने से हमारा जो आटा है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट लगता है और इसका जब पराठा बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनेगा। आटा में ऑयल डालने के बाद अच्छे से नीट करना है। नीट करने के बाद कुछ देर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक स्टफिंग बना लेंगे। तो यहाँ स्टफिंग के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम पनीर और पनीर को हमें इस तरह से ग्रेट करके लेना है। इसके बाद इसमें डालेंगे एक प्याज बारीक कट किया हुआ, बारीक कट किया हुआ एक छोटा चम्मच लहसुन ले लेंगे। अगर लहसुन का फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं, इसके बिना भी बना सकते हैं।
इसके बाद इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ एक छोटा चम्मच अदरक। इन सारी चीज़ों को इस स्टफिंग में बहुत ही अच्छा फ्लेवर जाता है। और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने के बाद यहाँ पे लेंगे कुछ पालक का पत्ता। इस तरह से बारीक कट करके लेना है और इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना। पालक का पत्तों को पहले धो लीजिए और उसको किसी भी कपड़ा वगैरह से ड्राई कर लीजिए और बारीक कट करके डाल देना हमें। अगर आपको इस तरह से पालक का पत्ता डालना पसंद नहीं है तो इसके बिना भी बना सकते हो, पर डालने से अच्छा टेस्ट आता है। चलिए इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच कस्तूरी मेथी। तवा में सेक लीजिए तो इस तरह से क्रश करेंगे तो बहुत ही आसानी से क्रश हो जाएगा। और यहाँ पे डाल देंगे एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और वन फोर टी स्पून इतना डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। सारा मसाला का क्वांटिटी अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। और एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे चिली फ्लेक्स और एक छोटा चम्मच इतना डाल देंगे मिक्सअप। चलिए सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद टेस्ट करेंगे, उसके बाद इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है तो पहले मिक्स कर लीजिए, उसके बाद आप इसमें नमक डालिए। तो यहाँ पे हमारा जो स्टफिंग है अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें नमक और मिर्ची डालेंगे। वैसे मिर्ची डालना ऑप्शनल है, अगर आप कम स्पाइसी खाना चाहते हो तो बिना मिर्ची का भी बना सकते हो। और आधा छोटा चम्मच इतना नमक डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही मज़ेदार सा स्टफिंग बनके तैयार है। अभी इस स्टफिंग को रखते हैं साइड में और आटा में से इस तरह से एक लोई ले लेंगे। जितना बड़ा आपको पराठा बनाना है उतना बड़ा आप लोई ले लीजिए। इसे अच्छे से नीट करते हुए गोल करेंगे और हल्का सा सूखा आटा लगा करके इस तरह से कटोरी बनाएंगे। यहाँ ये देखिए इस तरह से हमें बनाना है, या फिर आप इसे छोटा सा बेल करके भी इसमें स्टफ कर सकते हो। और स्टफिंग कितना डालना है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। इसे अच्छे से स्टफिंग डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इस स्टफिंग में आप चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आती हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए और आगे इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को ज़रूर से क्लिक कीजिएगा मेरी न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पे स्टफ करने के बाद थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इस तरह से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा बेलना है। उसका तवा को थोड़ा सा गर्म करेंगे और इसमें पराठा डाल देंगे। जब एक तरफ से थोड़ा सिक जाए इसके बाद हमें इस तरह से पलट लेना है। पलटने के बाद यहाँ पे घी, ऑयल या फिर बटर जो आपको पसंद हो डाल सकते हो, बट बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बहुत थोड़ा-थोड़ा डालेंगे क्योंकि आज हम लोग हेल्दी रेसिपी बना रहे हैं तो बहुत ही कम ऑयल घी का इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही अच्छा सा कलर आने तक पराठा को सेक लेना है। तो ये देखिए हमारा जो पराठा है सिक चुका है। अब बाकी का भी पराठा इसी तरह से बना लेंगे।
फ्रेंड्स, यहाँ मैं एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगी, इसका स्टफिंग में आप गाजर और शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो और डालने से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इस पराठा को आप हरे धनिया की चटनी, आलू का सब्जी या फिर टमाटो केचप के साथ में भी सर्व कर सकते हो। अब इसका स्टफिंग देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा है, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पराठा है। आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, मेरी गारंटी है आप सभी लोगों को बहुत पसंद आएगा। और रेसिपी ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.